Hey everyone, it's me Hamza and you are watching HT Reacts. Welcome back to the channel. कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं, उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, खैर खैरियत से होंगे। हम आपके लिए लेकर आए हैं पाकिस्तान रेलवे का रोस्ट। वैसे पाकिस्तान रेलवे में कुछ बहुत अच्छी ट्रेन्स भी हैं, अगर आप फर्स्ट क्लास में सफ़र करते हैं तो आपका सफ़र अच्छा जाएगा, आप ट्रैवल करेंगे, वो सफ़र वाला सफ़र नहीं करेंगे आप, हैं S U double F E R वाला सफ़र नहीं करेंगे, झेलना नहीं पड़ेगा। और अगर आप इकानमी में हैं तो फिर तो आप रुल गए, मतलब एक तो आवाम ऐसी होगी और दूसरा जो वहाँ का एनवायरनमेंट होता है वो अनबेरेबल होता है, तो कंडीशन भी इतनी अच्छी नहीं होती है उन कोचेज़ की। लेकिन देखते हैं जी, पाकिस्तान रेलवे बड़े बड़े दावे कर रही है कि हमने बड़ा अच्छा माल मंगवाया है चाइना से, और हमने न्यूज़ भी देखी कि चाइना का माल था, इन्हें थूक लग गया। तो आइए देखते हैं ट्वाइब्रो ने इस बारे में क्या कहा है। शुरू करते हैं, three two one and go. Full meaning है वैसे इसका।
अगर हमने हिंदुस्तान को शिकस्त देनी है हकीकी मानों में, हाँ।
अच्छा।
तो रेलवे को कम से कम खड़ा करना है।
अच्छा।
लेकिन करोगे कैसे? इसका कोई फॉर्मूला है?
नहीं।
फार्मूला क्या है? A square is equal to A plus B.
हैं? ये साला वजीर रेलवे रहा है
ये सारा ए प्लस बी है, ठीक होगा इंशाल्लाह।
बस इसी फॉर्मूले पे चल रहा है पाकिस्तानी रेलवे।
और फिर इंटीरियर भी।
जितना जबरदस्त इसका फॉर्मूला है उतना ही जबरदस्त है पाकिस्तान का रेलवे सिस्टम भी, जो आए दिन रेलवे के क्षेत्र में एक नई क्रांति ला रहा है, और क्रांति ऐसी कि सुनने वालों का सिर भी चकरा जाए।
बर्बाद है, खंडर है।
वो जो अगली ट्रेन बना रहे हैं वो शायद दो घंटे में पहुंचा दें, क्योंकि वो वो स्पीड की लाइट से भी ज्यादा तेज होगी।
कहाँ? इमरान खान स्पीड की लाइट, लाइट की स्पीड।
भाई नासा इसरो स्पेस एक्स बंद करो ये सैटेलाइट स्पेसक्राफ्ट बनाना, पाकिस्तानी रेलवे में इन्वेस्टमेंट करो, वो आपको लाइट की स्पीड से भी ज्यादा तेज ट्रेन बना कर देगा।
हाँ
क्या तुम चार पांच बंदों को स्पेस में ले जाने की सोच रहे हो?
बेटा, ये स्पेस में पहुंचाती है सीधा, आप ऊपर जाएंगे, ऊपर बोर्ड के पास।
पाकिस्तान की तरह कुछ बड़ा सोचो, एक बार में दो तीन हजार बंदे भरो और पलक झपकते ही ट्रेन पृथ्वी पर।
समझा क्या मेरे को?
अरे तुम्हारी बहन का पोर की मारूं, औकात ट्रेन की एक बोगी बनाने की नहीं, चीन से बोगियां लेकर काम चला रहे हो, लेकिन ख्वाब।
वो जो अगली ट्रेन बना रहे हैं वो स्पीड की लाइट से भी ज्यादा तेज होगी।
हाँ इस पे यूथ ही यकीन करते हैं।
और पहले तू ये बता, स्पीड की लाइट से ज्यादा तेज होगी या लाइट की स्पीड से ज्यादा तेज होगी?
हाँ, ये समस्या है।
साला ये बंदा तो अपने बयान जितना ही फर्जी है। भाई जहां एक तरफ ये लाइट की स्पीड से ज्यादा तेज ट्रेन बनाने की बात कर रहा है, वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तानी ट्रेनों की सच्चाई।
ख्वाजा साद रफीक जो रेलवे के मिनिस्टर हैं वो वो बता रहे थे कि जब मैंने उनसे चाइनीज़ को ये कहा कि जी हमने एक बुलेट ट्रेन बनानी है तो वो वो हम पे हंसे।
हाँ तो
गजब बेइज्जती है।
बस फिर क्या था, पोर की अपनी बेइज्जती ऐसे ही थोड़ी सह लेते।
इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं है भाई, लाइन ही नहीं है, बनाओगे कहाँ?
बंदे लग गए खुद की बुलेट ट्रेन बनाने में, और जब इन्हें हर तरफ से नाकामयाबी ही हाथ लगी तो पोरकियों ने अपनी नॉर्मल ट्रेनों को ही फुल स्पीड में दौड़ा डाला, जिसका रिजल्ट
पाकिस्तान की ट्रेन को जो अठारहवीं उन्नीसवीं सदी वाली टेक्नोलॉजी है उसको अभी तक पाकिस्तान में इस्तेमाल किया जा रहा है। उसको रफ्तार से भगाने की कोशिश की जाती है और अक्सर हादसात होते हैं।
और ट्रेन गिर जाती है।
अब भाई ऐसा भी नहीं है कि हर जगह पाकिस्तानी रेलवे को नाकामयाबी ही हाथ लगती हो।
अच्छा
बुलेट ट्रेन नहीं बना पाए तो क्या हुआ, पाकिस्तान से लॉस एंजलिस तक तो ट्रेन बना ही चुके हैं।
हाँ <laughs> ये सिंध में देखा था,
जनाब ये पाकिस्तान रेलवे है और ये जा रही है इस वक्त रोहड़ी से लॉस एंजलिस।
रोहड़ी से लॉस एंजलिस।
आप हमारी रेलवे का हाल देख सकते हैं। पाकिस्तान रेलवे ने बहुत तरक्की कर ली है।
भाई ये वो पाकिस्तान नहीं है जहां रेलवे ट्रैक पर गधा गाड़ियां दौड़ा करती थी। ये है नया पाकिस्तान, जहां सब कुछ नए स्तर से होता है।
हम्म।
जहां अन्य देशों में रेलवे ट्रैक कुछ इस तरह चेंज किए जाते हैं, वहीं पाकिस्तान में
ऑटोमेटिक यहाँ पे अभी तक मैनुअल है। भाई
जहां अन्य देशों में रेलवे फाटक कुछ इस प्रकार के होते हैं, वहीं पाकिस्तान में
सेम ऑलमोस्ट ऐसा ही है, मोस्ट ऑफ द प्लेसेस ऐसे ही हैं कुछ।
मतलब भाई कंगाली का कोई सटीक उदाहरण देखना है तो पाकिस्तानी रेलवे सिस्टम देखो, जो कंगाली की चरम सीमा लांघकर जुगाड़ू रेलवे की एक नई परिभाषा लिख रहा है।
हाँ चेक करो तुम, जुगाड़ देखो इनका,
और जुगाड़ ऐसा कि पाकिस्तानी रेलवे देखकर अफ्रीकन देश भी पोर्कियों से कहेंगे।
साला गरीब कहीं का।
और pakistani ट्रेन, उसके बारे में भाई मैं क्या ही बोलूं, आप खुद ही देखो।
बहुत बुरे हैं, बहुत।
फटीचर बोगी लगाई हुई है जिसमें न सीट सही है न कोई लाइट सही है।
हाँ
आप आ जाएंगे, सीटें देखें, आप आ जाएंगे। ये देखो, ये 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 सुराख होए पड़े, उसमें कागज और ये, ये, ये इन्होंने ठोंसा हुआ।
कौन ये भाई? अच्छा ये एसी क्लास में ये आ गया।
अब भाई pakistani आवाम भी क्या करे, जब ट्रेन में छेद होंगे तो वो तो अपने बच्चों को छेद दिखाकर कहेंगे ही।
ये ले बेटा, ये भी ठूस ले।
और अब तो ये पोर्की अपने बदहाल रेलवे सिस्टम में इस कदर ढल चुके हैं कि चीन से आई हुई बोगियों को देखकर विश्वास ही नहीं कर पा रहे कि ये बोगियां पाकिस्तान में चलेंगी।
चीन से लाई गई हैं नई रेलवे कोचेस और लग ही नहीं रहा कि ये पाकिस्तान में चलेंगी, क्योंकि इतनी अच्छी साफ सुथरी और अंदर से तो बहुत ही जबरदस्त हैं।
छोटे बच्चों के हाथ में नया खिलौना आ गया।
और आखिरकार ये बोगियां पाकिस्तान में चल ही नहीं पाई। भाई कोई इतना पनौती कैसे हो सकता है?
चीन से एक सौ उनचास मिलियन डॉलर की लागत से दरामद बोगियों के पाकिस्तान में काबिल इस्तेमाल न होने का इंकशाफ।
पैदाइशी फॉल्ट है हमारी ना, साढ़े सत्ती लगी हुई है पिछले पचहत्तर साल से।
बोगियों में ट्रेन चलने के दौरान प्रेशर न बनने से ब्रेक नहीं लग सकती। इन बोगियों को मुरम्मत के बाद वॉशिंग लाइन में खड़ा कर दिया गया है।
मतलब पोर्कियों ने 14 करोड़ 90 लाख डॉलर खर्च करके चीन से बोगियां खरीदी, अब उसको अपने ट्रैकों पर चलने लायक बनाने के लिए करोड़ों रुपए और खर्च करेंगे।
और उस पर भी चूना लग गया।
भाई एक लाइन में कहें तो और मजे की बात तो ये है कि इन बोगियों की जांच के लिए पाकिस्तान ने चीन अपने 88
पैसा बर्बाद बहन।
हाँ वफद भेजा था, नॉन टेक्निकल बंदे भेजे थे सारे, घूमने गए थे चाइना।
अधिकारियों को भेजा था, जो चीन में अय्याशी काटकर वापस लौट आए, क्योंकि उन्हें भी पता था भले ही चाइनीज बोगियां पाकिस्तान में चलने लायक नहीं है, लेकिन लेनी तो अपने बाप चीन से ही है।
बात तो सही है।
पर हैरानी तो मुझे इस बात की होती है कि pakistani रेलवे की इस बदहाली के बाद भी पोर्कियों को अपने रेलवे सिस्टम में कोई खराबी नजर नहीं आती, बल्कि उल्टा इनका कहना होता है।
अबे बर्बाद हुआ हुआ है भाई।
हम लोगों का अपना पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो है वो यूज़ बहुत कम है। हर बंदे ने अपने एक एक घर के लोगों ने भी तीन तीन चार चार गाड़ियाँ रखी हुई हैं, लेकिन इंडिया की जो ज़्यादा पब्लिक है जो ट्रांसपोर्ट है वो ट्रेन के थ्रू यूज़ करते हैं।
अरे वो ट्रांसपोर्ट भी तो अच्छा है ना,
पहली बात, इंडिया के लोग ट्रांसपोर्ट के लिए ट्रेन इसलिए यूज करते हैं क्योंकि इंडियन रेलवे अच्छी सेवाएं प्रदान करती है, ना कि इस वजह से कि इंडिया में गाड़ियों की कमी है।
अच्छा है।
साला जितने तुम्हारे पूरे पाकिस्तान की आबादी नहीं होगी उससे कहीं ज्यादा इंडिया में सिर्फ बसें और कारें चलती हैं।
और खुद के मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स हैं।
और बाकी रहे ट्रांसपोर्ट के अन्य वाहन, अगर उन्हें जोड़ दिया जाए तो धरती पर मौजूद तुम्हारी बिरादरी के कुल देशों की आबादी से भी कहीं ज्यादा बैठेंगे। और रही बात पाकिस्तान के हर घर में चार पांच गाड़ियों की, तो साला कंगाली की वजह से पूरा पाकिस्तान गधा गाड़ियों पर सफर कर रहा है।
औकात में रहो।
पेट्रोल डीजल डलवाने के लाले पड़ रहे हैं, खाने को एक वक्त की रोटी तक नहीं, लेकिन बकचोदी।
हर बंदे ने अपने एक एक घर के लोगों ने भी तीन तीन चार चार गाड़ियाँ रखी हुई हैं।
पता है वो एलीट क्लास से होगी ना तो वो अपने अपने घर की बात कर रही होगी, पाकिस्तानियों का
हम लोगों का अपना पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो है वो यूज़ बहुत कम है।
मतलब भाई एक तरफ इस बंदी का कहना है कि पाकिस्तान में पब्लिक ट्रांसपोर्ट कम है और वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान का पूर्व रेलवे मिनिस्टर पूरे पाकिस्तान को ट्रेन टिकट बेच बैठा है।
ओपिनियन नहीं दे रही होगी।
24 करोड़ लोगों ने ईद की सवारी से पहले टिकटें खरीद ली हैं।
भाई इससे ज्यादा pakistani रेलवे की तरक्की और क्या होगी?
बाईस करोड़ आबादी है, चौबीस करोड़ टिकटें बिकी हैं।
बंदे ने पाकिस्तान की कुल आबादी को ही टिकट बेच डाला, लेकिन इसके बावजूद भी pakistani मीडिया का कहना है।
वजीर रेलवे सो रहे हैं और pakistani अपनी फूटी किस्मत को रो रहे हैं।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही।
ओके, मिलते हैं जनाब। आ, देखें टू बी ऑनेस्ट, देखें टू बी ऑनेस्ट इस इस वीडियो में ना कुछ हार्श रियलिटी दिखाई गई है। द थिंग इज़, मैं ये बोलूँगा कि पहले पर प्रॉब्लम क्या होता था, इंजन्स के जो फ्लीट था ना उसकी कमी थी। आज से कोई आठ नौ साल पहले और इंजन फेल हो गया जी, ट्रेनें खड़ी हैं बारह बारह घंटे लेट। अब प्रॉब्लम क्या है कि इन्होंने ले दे के अमेरिका, जर्मनी, चाइना, पता नहीं कहाँ कहाँ से इन्होंने इंजन्स इंपोर्ट किए। अब प्रॉब्लम ये है कि इंजन के पीछे बोगी लगती है, वो नहीं है। कुछ जो फर्स्ट क्लास बोगी हैं या ये कहें एसी क्लास या बिज़नेस क्लास हैं, वो अच्छी हैं क्योंकि वो यूज़ ही बहुत कम होती हैं। बहुत कम आ, हमारे जैसे बंदे होते हैं जो कभी-कभी सफ़र करते हैं तो ले लेते हैं, अदरवाइज़ ज़्यादा होती है इकॉनमी यूज़। और इकॉनमी की सस्ती टिकट के चक्कर में हर तरह की आपको वहाँ वहाँ मिलती है। मतलब कोई बर्थ पे सो रहा है, कोई नीचे ज़मीन पे कपड़ा डाल के सो रहा है, मतलब तुने होते हैं लोग, ठीक है। और इकॉनमी में तो बंदा सफ़र सफ़र क्या, वो बंदा बंदे की बैंड बज जाती है। उस पे प्रॉब्लम यह है कि हम कुछ अपनी जो थोड़ी बहुत सही चीज़ें होती हैं उन्हें सही भी नहीं रहने देते। हमें चुल होती है, हम चीज़ें तोड़ते हैं, गद्दियों में सुराख करते हैं, सीट्स में ऐसी तैसी फेर देते हैं, बर्थ ऐसी तैसी, तो हम चीज़ों की कदर नहीं करते। और अब ये जो इन्होंने, पहली बात तो ये कि ये बोगियाँ जो मंगवाई गई, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं थी, यहाँ पे बनाई जा सकती थी, कोई इतना भी बुरा हाल नहीं है pakistani इंजीनियर्स का। लेकिन बात वही है कि ख़ुद बनाते तो कमीशन कम मिलता, वहाँ से मंगाया तो कमीशन इन्हें ज़्यादा मिला होगा। दूसरी बात कि इन्होंने अस्सी से नब्बे लोगों का जो पैनल भेजा, जाके चेक करो भाई, वो सारे सियासी बंदे थे, उनको क्या पता, वो तो टूर लगाने गए थे, लगाए और हमारे लहसुन लगा दिए। अब देखें ना, ये ये जो फॉल्ट है ये कवर हो सकता है, लेकिन करे कौन, मौत पड़ती है काम करते हुए। और फिर इन केस ये बोगियाँ कभी चल भी पड़ी तो पहले तो अपनी आवाम को एजुकेट करना पड़ेगा ना कि तमीज़ से बैठना है अंदर, जाहिलों की तरह बैठते हैं और फिर हाल तो आपके सामने ही है।
क्या ही बोलें, हम, हम कोशिश करते हैं चीज़ों को सही करें, लेकिन हमारे जैसे लोग बड़े कम हैं यार, क्या करें। चलें मेहनत करते हैं, थोड़े लोग, लोगों की सोच बदलते हैं। तो अगली बार जब वोट दें ना तो उनको दिया करें जो काम करें और पढ़े लिखे हों, पढ़े लिखे सच्ची वाले, जाली डिग्रियों वाले नहीं, ये इमरान खान जैसे नहीं, थर्ड डिवीज़न में जिन्होंने डिग्री ली थी, वो भी ऑर्डनरी डिग्री के यार ले जा यहाँ से निकल। <laughs> और शेख रशीद जैसा बंदा है जिसकी डिग्री का ही किसी को नहीं पता, ठीक है, वो बंदा रेलवे फिर इंटीरियर मिनिस्टर। तो ऐसे लोगों को लाएं जो पढ़े लिखे हों, तभी ये मुल्क आगे बढ़ेगा। अदरवाइज़ हम पचहत्तर साल से खड़े हैं, आप पचहत्तर साल मज़ीद, अगर पचहत्तर साल अगर की बात, अगर इफ़ एंड बट लगा के, तो फिर देखते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा। सी यू गाइस।